जहां शक्ती स्वरूप है, जहां धन वैभव है, जहां ज्यान है, वहीं वास है श्री माथा वैशनो देवी का। और दूसरा नया तारा कोट मार्ग। बिना किसी रुगावट के यात्रा कर सकें, उसके लिए पूरे रास्ते में LED लगाए गई हैं। परियावरण को ध्यान में रखते हुए 46,000 फूल बौधे लगाए गए हैं ताकि प्राकृतिक आभा बनी रहे और आकर्शन का केंद्र रहेंगे रास्ते में बनाए गए फाउंटेंस। धूब बरसात और भुस खलन से यात्रियों की सुरक्षा के लिए आधुनिक तकनीक से निर्मित शेल्टर शेड्स लगाए गए हैं ताकि यात्री यात्रा का सुखत अनुभव प्राप्त कर सकें। इसके अलावा श्राइन बोर्ड की कारियों की श्रिंखला में जुर जुका है कट्रा सियार दबडी से भवन तक तीन किलोमीटर लंबा मेटीरियल रोप वे सिस्टम यात्रियों के खाने पीने का सामान प्रसाद और इमारतों की निर्मान संबंधी सामान इत्यादी जहां अब तक घोडों और पिठ्टु के माध्यम से भवन तक पहुँचाय जाते थे वहीं ये सामान अब भवन तक इसी रोप वे सिस्टम से पहुँचाया जाएगा राइट्स की देखरेख में निर्मेत पांच टन सामान प्रती घंटा की ख्शमता वाले इस रोप वे से जहां सामान कम लागत और कम समय में भवन तक पहुचाया जाएगा वहीं पैदल जाने वाले यात्रियों को यात्रा करने में भी आसानी होगी इतना ही नहीं माता की संपूर्ण यात्रा की कड़ी में जुड़े भैरो मंदर की कठिन चड़ाई के लिए भवन पर एक उडन खटोले का निर्मान भी किया जा रहा है साथ करोड की लागत से बन रहा रोप वे सिस्टम अपने अंतिम चरण में है हेरों से भवन तक की 3 मिनिट की यात्रा का किराया मात्र 100 उपे रखा गया है ये सोविधाएं माननिये प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी राश्ट कु समारपित कर रही है ताकि यात्री इन सोविधाओं का ज्यादसे ज्यादा लाब उठा सके जै माता दिये